अपने फेवरेट स्टार के लिए उनके फैंस क्या क्या नहीं करते। अपने फेवरेट स्टार से मिलने के लिए कई बार उनके फैंस कुछ ऐसा कर जाते हैं कि हर तरफ चर्चा का विषय हो जाता है। ऐसे कुछ किस्से हमारे बॉलीवुड के स्टार के साथ भी हुए, तो इसलिए आज की हमारे इस वीडियो में हम आपको उन सितारों और उनके फैंस से रूबरू करवाएंगे जिन्होंने उनसे मिलने के लिए सारी हदें पार कर दी। आइए जानते हैं कौन है वो सितारे। नंबर तीन, akshy Kumar. बॉलीवुड के खिलाड़ी कुमार के वैसे तो बहुत सारे फैंस हैं, लेकिन आज हम जिस फैन के बारे में बताने वाले हैं वो कुछ अलग ही है। akshy Kumar के इस फैन का नाम पर्वत है। वो गुजरात में द्वारका से पैदल चलकर मुंबई आ गया, वो भी सिर्फ अक्षय से मिलने के लिए। ये अक्षय के इतने बड़े फैन हैं कि इन्होंने द्वारका से मुंबई के बीच का 900 किलोमीटर का रास्ता पैदल पार कर दिया, जिसे पूरा करने के लिए 18 दिन लग गए। तब कहीं जाकर ये अपने फेवरेट स्टार से मिलने का सपना पूरा कर पाए। अक्षय अपने सच्चे फैन से मिलकर बहुत खुश हुए। इन्होंने अपने फैंस के साथ अपने फोटो को सोशल मीडिया पर शेयर भी किया। नंबर दो, Salman Khan. बॉलीवुड के दबंग खान यानी Salman Khan के पूरे देश में बहुत फैन है। इनसे मिलने के लिए उनके घर आ जाते हैं। पर आज हम आपको Salman Khan के उस फैन से मिलवाएंगे जिन्होंने कुछ ऐसा कर दिया कि सलमान को उन्हें अपना घर बुलाना पड़ा। ये बात उस टाइम की है जब हिट एंड रन के मामले में कोर्ट का फैसला आने वाला था। बिहार की राजधानी में रहने वाली दो जुड़वा बहनें सबा और फराह ने अपना खाना पीना सब बंद कर दिया। तीन दिन तक कुछ नहीं खाया, बस यही प्रार्थना करती रही कि फैसला सलमान के पक्ष में आए और भगवान ने उनकी प्रार्थना सुन ली और सलमान को जमानत मिल गई। तब इन दोनों की बात ये जब पता चली तो बहुत खुश हुई। इस बात की खबर सलमान को हुई तो सलमान ने इन दोनों को मिलने के लिए अपने घर बुलाया और पूरा एक दिन साथ में बिताया। नंबर एक, amitabh bachchan. लगभग तीन दशकों से हिंदी सिनेमा पर राज करने वाले अभिनेता amitabh bachchan, जिनकी रोबीली आवाज बॉलीवुड की जान है, जिसमें बोला गया हर एक डायलॉग लोगों को काफी पसंद आता है। वैसे तो इनकी फैन फॉलोइंग दुनिया भर में है, पर किसी ने आज तक ऐसा नहीं किया होगा जैसा कि इस फैन ने किया। दरअसल amitabh bachchan कुली की शूटिंग के दौरान घायल हो गए थे। उनके पेट में इतनी गहरी चोट आई कि उनकी आंत फट गई। ये चोट इतनी गहरी थी कि अमिताभ जिंदगी और मौत के बीच झूल रहे थे। इनकी जान बचाने के लिए इनके कई फैंस ने ब्लड डोनेट भी किया था। वहीं इनके एक फैन ने अनूठी मन्नत मांगी थी कि अमिताभ ठीक हो जाते हैं तो वडोदरा के सिद्धि विनायक मंदिर से उल्टे पैर मुंबई के सिद्धि विनायक मंदिर तक यात्रा करेंगे। जैसे अमिताभ की तबीयत में सुधार हुआ, उनका ये फैन उल्टे पैर चलकर यात्रा पर निकल गया। यह यात्रा 800 किलोमीटर की थी, जिसे पूरा करने में 13 दिन लगे। यात्रा पूरी करने के बाद इनका ये फैन मंदिर से सीधा अमिताभ के घर पहुंच गया, जहां उनकी मुलाकात अमिताभ से हुई। अमिताभ उनके फैन के इस प्यार से इतना इमोशनल हो गए कि उनके पैर छूने के लिए झुकने को भी आ गए, लेकिन इनके इस फैन ने पैर छूने नहीं दिया और तब से अमिताभ अभी भी इस फैन से जुड़े हुए हैं। तो दोस्तों, आपको इन अभिनेताओं में किस अभिनेता के फैन के बारे में जानकर ज्यादा हैरानी हुई, हमें कमेंट बॉक्स में बताइए। साथ ही बॉलीवुड से जुड़ी ऐसी मसालेदार खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।